सिद्दू मूसेवाला की माँ ने आईवीफ से बेटे को जन दिया तो क्यों हो गई बवाल बाजी? मामले में केंद्री स्वास मंचवाले ने मूसेवाला के परिवार और पंजाब सरकार से क्यों मांगी रिपोर्ट? क्या होती है आईवीफ की आखरी उम्र? आईवीफ को लेकर ये पूरा विवाद क्या है? पंजाबी सिंगर सिद्दू मूसेवाला की माँ चरण कौर ने 58 साल की उम्र में बच्चे को जन दिया है और इसके लिए उन्होंने आईवीफ टेक्नोलोजी का सहारा भी लिया है बच्चे के जन के बाद से ही इस मामले में विवाद लगातार बढ़ता चला जा रहा है केंद्री स्वासमंत्वाले ने पंजाब सरकार और मूसेवाला की माँ से जवाब तलब भी किया है आईवीफ टकनीक का 58 साल की उम्र में इस्तेमाल करने को लेकर अब रिपोर्ट मांगी गई है और इस पूरे विवाद के बीच आपके लिए ये भी बहुत जानना जरूरी है कि भारत में आईवीफ कराने की सही उम्र आखिर क्या होती है क्या है सही उम्र का सही एज क्या है क्या आईवीफ कराने से पहले कोई रिजिस्टेशन कराना होता है और क्या आईवीफ सेंटर निसंतान कपल को इसके बारे में सभी जानकारी देते भी है या कोई जानकारी नहीं देते आईए ये ये भी जानते हैं हर देश में दरसल IVF को लेकर अलग-अलग कानून बने हुए हैं। भारत में इसको लेकर कानून बनाए गए हैं। साल 2021 में IVF को लेकर नियों में हलाकि बदलाव किया गया था। और इसको लेकर Assistant Reproductive Technology Regulation Act बनाया गया। इसके मताबिक भारत में महिलाएं 50 साल की उम्र तक IVF स से माँ बन सकती हैं। पुरुषों में ये 55 साल की उम्र है। हलां कि एक बड़ा सवाल ये भी है कि क्या सभी प्राइवेट IVF सेंटरों में सरकार के नियमों का पालन किया जाता है या फिर पालन नहीं किया जाता है। इस सवाल का जवाब जाने से पहले चलिए ये जान ले कोई रजिस्ट्रेशन किसी सरकारी पोर्टल पर नहीं कराना पड़ता है। अगर कोई कपल इनफर्टिलेटी की समस्या से जूज रहा है, इस समस्या से परिशान है तो वो IVF का सहारा ले सकता है। लेकिन IVF कराने से पहले कई तरह की ऐसी जानकारिया होती हैं जो कपल को द महिला के शरीर में किसी तरह की कोई खतनाक बिमारी तो नहीं है, इस बात की जानकारी देनी होती है और कपल की उम्र Assisted Reproductive Technology Regulation Act 2021 के कानून के मताबिक है भी या नहीं, ये भी जानकारी देनी होगी। अगर कपल इसमें से किसी भी पैरामीटर पर खारा नहीं उतरता तो IVF नहीं कराया जाता है, अब ये जान लिजे कि 50 साल के बाद IVF क्यों नहीं कराया जाता है, क्या नियम है ये, 50 साल से जाधा उम्र की महिलाओं को IVF न कराने का नियम है, और ये नियम बनाने का एक बड़ा कारण है, और बड़ा कारण ये है कि 50 साल की उम्र के बाद अधिकतर महिलाओं में मेनोपॉज हो जाता है और ऐसे में बच्चे पैदा करने के लिए अंडे लगभग खत्म हो जाते हैं मेनोपॉज यानि पीरिट जाने बंद हो जाते हैं ऐसे में किसी दूसरी महिला का एग लिया जाता है और ऐसे में IVF कराने के कई side effects भी हो सकते हैं जो महिला की जान को जोखिम में डाल सकते हैं तो दरसल भारत में IVF centers के लिए कोई कानून नहीं है कई मामलों में तो 50 साल से अधिक उम्र की महिला का भी IVF करा दिया जाता है कोई कानून न होने की वज़े से IVF centers के लिए है कि IVF से बच्चा पैदा होने की 100 फीसदी गैरेंटी है जबकि ऐसा होता नहीं है IVF से बच्चा होने की सफलता की जो दर है वो 30 से 40 फीसदी ही होती है लेकिन अनफर्टिलिटी के सबसे ज़्यादा मामले भारत में भी है तो इस वज़े से यहां IVF कराने वालों की संख्या बहुती तेजी के साथ बढ़ती चली जा रही है वहीं दूसी तरफ IVF registration का कोई नियम नहीं है तो इसको कराने वालों की संख्या तेजी से बढ़ती चली जा रही है कोई नियम ना होने की वज़े से रेजिस्ट्रेशन का नियम ना होनी की वज़े से, लेकिन 50 साल की उम्र के बाद IVF कराना कानूनी तौर पर गलत है, अगर कोई कपल ऐसा करता है तो इसको कानून के खिलाफ माना जाता है, अब यह भी जानिए कि क्या कहता है सरकारी नियम, सरकारी नियम क्या है यह भी इमार ने अपने ART Bill 2021 में IVF को लेकर नियम तेंग किये हैं, इसमें साफ साफ बताया गया है कि 21 से 50 वर्स तक की निसंतान महिलाएं ही इस तकनीकी का इस टेक्नोलोजी का सहारा ले सकती है, हर IVF सेंटर को निसंतान महिला को पूरे ब्यौरे के साथ जानकारी देनी होती है, इसकी भीद जानकारी देनी चाहिए, तो दरसल IVF के लिए महिला और पुरुष दोनों के ही कई तरह के टेस्ट किये जाते हैं, टेस्ट के रपोर्ट आने के बाद आगे का जो भी प्रोसीजर होता है वो शुरू कर दिया जाता है, और इसके लिए सबसे पहले पुरुष के सीमन को लाब में टेस्ट के लिए लेकर जाया जाता है और इसमें से खराब शुक्राणों को अलग कर दिया जाता है, और इसके बाद महिला के शरीर से अंडों को इंजेक्शन के जरिये बाहर निकाला जाता है और उनको फ्रीज करके से रख दिया जाता है, इन अंडों के स साथ अच्छे सीमन को लाब में विशेश तरीके से फर्टिलाइज किया जाता है और फिर उसके बाद इस फर्टिलाइजेशन से जो भूर तयार होता है उसको कैथिटर की मदद से महिला के गर्भाशे में ट्रांसफर कर दिया जाता है और इसके कुछ सब्ता बाद महिलाओं क को टेस्ट के लिए बुलाया जाता है जिससे कि देखा जा सके कि आगे क्या कुछ हुआ है देखा जाता है कि गर्भ में भूर कैसे तयार हो रहा है इसकी अच्छी ग्रोथ के लिए महिलाओं को प्रेगनेंसी के तरह तरह के टिप्स भी बताये जाते हैं कर दो कर दो